Welcome back to my class students. Today I have brought for you a paragraph on how we can prevent ourselves from COVID-19. फिर से आपका स्वागत है मेरी क्लास में. मैं जोधी तिवारी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ. पैराग्राफ ओन हाउ वी केन प्रिवेंट आर्सेल्ब्स फ्रॉम कोविड नाइन्टीन. मीन्स कोविड नाइन्टीन से हम कैसे सुरच्छित रह सकते हैं. ये टॉपिक आपका पिक्चर गाइडेट कॉम्पोजीशन के अंतरगत क्लास टेंथ की क्वेस्टन बैंक में दिया गया है. तो चलिए देखते हैं पैराग्राफ ओन हाउ वी केन प्रिवेंट आर्सेल्ब्स फ्रॉम कोविड नाइन्टीन. पट फर्स्ट आफ आल ताकि आपको अदर वीडियो भी मिलते रहें. आपका जो क्वेस्टन है वो कुछ इस प्रकार से आएगा. On the basis of the picture given below, describe how we can prevent ourselves from COVID-19. ये question आपका question bank में दिया हुआ है और ये जो picture दिया हुआ है ये भी उसमें बना हुआ है और इसी के ऊपर हमको पैराग्राफ लिखना है. तो चलिए अब शुरू करते हैं paragraph on how we can prevent ourselves from COVID-19. The world has faced many calamities time to time like natural disaster and world wars. विश्व ने समय समय पर बहुत सी आपदाओं का सामना किया है जैसे की प्राकृतिक आपदाओं और विश्व युद्ध. The year 2019 witnessed a global disaster the world has ever faced. सन 2019 एक ऐसी ही प्राकृतिक आपदा का साच्छी रहा है जिसका विश्व ने सामना किया. The name of this pandemic is COVID-19 or Corona Virus Disease. इस विश्व ब्यापी महामारी का नाम COVID-19 या Corona Virus Disease है. Corona Virus Disease is a highly contagious disease caused by saver acute respiratory syndrome Corona Virus 2. Corona Virus Disease एक बहुत ही संक्रमक रूग है जो की स्वसंत अंत्र से संबंदित है और यह एक वाइरस के द्वारा संक्रमक व्यक्ती से स्वस्त व्यक्ती तक पहुंसता है. As we know that the treatment of COVID-19 has not been possible till now. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि COVID-19 का अभी तक कोई भी उपचार संभव नहीं हो सका है. So, it is necessary to adopt some preventive measures to stay safe from it. इसलिए यह आवस्यक है कि कुछ सुरच्छात्मक उपाए अपनाना चाहिए ताकि इससे बचा जा सके. It is rightly said that prevention is better than cure means इलाज से बचाओ बहतर होता है. So, if we want to stay safe from COVID-19, we must adopt certain preventive measures. इसलिए यदि हम COVID-19 से बचना चाहते हैं, तो हमें कुछ preventive measures मतलब सुरच्छात्मक उपचार अपनाना बहत ही आवस्यक है. Such as, one should regularly wash hands at least 20 seconds with soap. हमें लगातार अपने हाथों को कम से कम 20 seconds तक किसी भी soap से धोना चाहिए. Use sanitizers with at least 70% alcohol. हमें ऐसे sanitizer का उपयोग करना चाहिए, जिसमें कम से कम 70% तक अलकोहल हो. Avoid to go crowded places whenever possible. जब तक संभव हो, हमें भीड भाड़ वाली जगह पर जाने से बचना चाहिए. Next point is, wear mask when in public places. हमें mask पहनना चाहिए, जब भी हम public places में जाते हैं. Next point is, do not come direct contact with anyone like shaking hands, giving a hug, etc. हमें किसी भी व्यक्ति से सीधे संपर्क में आने, जैसे की हाथ मिलाने और गले लगने से बचना चाहिए. Next point is, try to maintain social distance. Means, हमें समाजिक दूरी बना कर रखना चाहिए. Seventh point is, try to avoid touching eyes, nose, or mouth with unwashed hands. Means, हमें अपनी आखों, नाख और मुह को बिना धुले हुए हातों से या गंदे हातों से नहीं चूना चाहिए. Apart from all, we should get vaccinated as for the instructions of the government. इन सबके अलावा, हमें गौर्मेंट के निर्देशा नुसार टी का करन भी अवस्य करवाना चाहिए. ताकि हम COVID-19 से अपनी सुरच्छा कर सकें. COVID-19 is a big hazard to mankind, but by adopting certain preventive measures and following the guideline issued by the government, we can stay safe and we can save ourselves as well as our country. COVID-19 मानो जाती के लिए एक बहुत बड़ा खत्रह है, किन्तु कुछ सुरच्छात्मक उपाय अपना कर और गौर्मेंट के द्वारा जारी की गई guideline को अपना कर हम सुरच्छित रह सकते हैं और इससे ना केवर्द हम अपनी सुरच्छा कर सकते हैं, बलकि हम अपने देश को भी सुरच्छित रख सकते हैं. अब चलिए कुछ new words सीख लेते हैं, जो कि इस paragraph के अंतरगत यूज किये गए हैं, ताकि आपको paragraph को learn करने में आसानी हो. The very first new word is calamities means आपदाएं. Second is natural disasters means प्राक्रतिक आपदाएं. Next is contagious means Sankramak. Next pandemic means विश्व ब्यापी महामारी. Next disease means बीमारी. Next adopt means अपनाना. Next word is hazard means खत्रा. Next word is crowded means अधिक भीडवाली. And last is preventive measures means निवारात्मक उपाएं. तो ये थे कुछ difficult या new words जो की इस paragraph के अंतरगत आए थे. Paragraph learn करने के लिए आप ये new words अलग से learn कर सकते हैं. ताकि जब आप paragraph को लिखें तो आपको कोई भी परिशानी ना हो. So, this was the paragraph on how we can prevent ourselves from COVID-19. I hope you will like it and it will be proved helpful for you for the preparation of the examination. For more videos like this, you can subscribe our channel English with Jyothi Ma'am. Or search in YouTube English with Jyothi Ma'am. Thanks for watching this video. Have a good day.